हेलो फ्रेंज वार्शाओ तो दुस्तो रिलाइंस जियो 5G हाद दुस्तो आपने बिल्कुल सही सुनाए के रिलाइंस जियो उसके 5G गवर में कुछ एनौन्स कर दिया है इंडिया के लोग अभी तक रिलाइंस जियो का 4G कोई ठीक तरह से इंजोई नहीं कर पड़े और उसी में 5G वर आनोस कर दिया है रिलाइंस जियो ने तो आपके इस जियो को देखते रहे हैं और आज के इस विडियो में मैं इस ही रिलाइंस जियो का 5G वर में कुछ बात करने वाला हूँ लेकिन सबसे पहली बताते कि अगर आपको इस विरो को पसंद आता है तो इस विरो को सबसे ले शेयर कर दिजिए और हो सकता हमने चैनल को भी सबस्क्राब कर लिजिएगा So, let's begin So, दोस्तो, Reliance Geo Infocom के प्रेसिडेंट मिथेयो ओमेन यह ओमेन मतलब ऐसा ओमेन नहीं है यह ओमेन का स्पेलिंग है डबलो, डबलम, एन तो इसने Reliance Geo 5G गवर में कुछ बात बताए है कि गॉबर्मेंट पिछले मैंने कुछ हाई लेवेल स्पैनेल लगाए जिसके तहित 500 करोर के रिशाच और डेवलोपमेंट के बात आभी Reliance Geo 5G के वर में कुछ रोलाउट करने वाला है वो करने वाला है 2020 में पहले तो सुनने आता था कि 2021 में 5G रोलाउट होगा लेकिन अभी बोलड़ा है कि 2020 में ही वो रोलाउट कर दिया जाएगा और गॉबर्मेंट ये बोल रहे कि हम भी 5G में फोकस कर रहे और इसके तहित हमारे इंडरस्टिय और टेकनोलेजिय के बीच हमारा कॉमिनिकेशन और भी बर जाएगा मतला बॉन्डिंग बहुत ही अच्छा होगा और इसलिए रिलाउट जीयों के साथ बहुत ही जल्दी 5G को रोलाउट करने वाले और इसके साथ रिलाउट जीयों इन्फोकम के प्रेसिडेंट मिथेव उमेन ने ये भी बोला है कि हम हमरे सार्विस को और भी डेवलोपमेंट कर रहे और और भी अच्छा 4G सर्विस को और भी बहतर बाने के कोशिश करें लेकिन साथ में 5G को भी ध्यान में राख रहा है और साथ में Telecom Regulatory Authority of India ये भी बोल रहे कि उसको जो airwaves होगा मतलब जो 5G connection का जो airwaves होगा वो 3300 से 3400 MHz से लेकर 3400 से 3600 तक MHz के band पर चलेगा मतलब Relance Geo को इतने bands को enable करना होगा उसके बाद ही 5G को offer किये जाएगा मतलब Relance Geo को 5G को हम तक पहुशने के लिए Relance Geo को और भी बहुत ज़्यदा उसके network को बैतर करना होगा उसके बाद ही हम तक ये 5G network को उच पाएगा मतलब आप लोग समझ रहे हो के 3300 से 3600 MHz के band पर हमारा speed कितने मिल सकता है अभी हमारा 4G connection है वो 1300 से 2400 MHz पर चलता है और अगर 5G connection आ गया तो हमारा speed कितना मिलगा हमारा phone पर ही आप लोग नीचे कमन करके ये बताओ के 5G connection में आपके mobile में कितने Mbps के speed मिल सकता है आपको आपको वीडियो पसंद आएगा अगर आपको पसंद आता है तो आपको एक लाइक करेजिए और आपको जितना सो उतना अबता शेर कीजिए क्योंकि ये एक नए technology आने वाला है और उसे के साथ हो सकता हमने channel को भी subscribe कर लिजेगा So thank you friends, thanks for watching and always keep smiling